जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 20 अप्रैल 2023 यानी साल के पहले सूर्य ग्रहण के बारे में, और जानेंगे इस सूर्य ग्रहण का असर धनुराशि के लोगों पर क्या होगा, यह सूर्य ग्रहण किस राशि में लगेगा, सूर्य ग्रहण के समय नक्षत्र क्या होगा, योग क्या होगा, अन्य ग्रहों की स्थिति क्या होगी, ग्रहण का सूतक समय क्या होगा, ग्रहण कहाँ दिखाई देगा और क्या सावधानियाँ रखनी होंगी, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। ज्योतिष के अनुसार 20 अप्रैल गुरुवार का दिन बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि 20 अप्रैल को इस साल का पहला सूर्य ग्रहण लगेगा और इस दिन गुरुवार का दिन होगा और बैसाख माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि होगी। सूर्य ग्रहण का समय 20 अप्रैल को सुबह सात बजकर पांच मिनट से शुरू होगा, जो कि दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर समाप्त होगा। यानी सूर्य ग्रहण की जो कुल अवधि होगी वो पांच घंटे चौबीस मिनट की होगी। जब सूर्य ग्रहण लगेगा तो सूर्य अपनी उच्च राशि मेष में विराजमान होंगे और इस दौरान सूर्य के साथ साथ मेष राशि में चार अन्य ग्रह भी मौजूद होंगे। यानी मेष राशि में सूर्य, बुध, राहु और चंद्रमा मिलकर चतुर्ग्रही योग का निर्माण करेंगे। यहाँ सूर्य के साथ साथ बुध भी विराजमान होंगे, यानी सूर्य और बुध की युति से बुधादित्य योग बनेगा। और सूर्य ग्रहण जब लगेगा तो सूर्य अपनी मेष राशि में विराजमान होंगे। अश्वनी नक्षत्र होगा और अश्वनी नक्षत्र केतु का नक्षत्र होता है, इसलिए इस ग्रहण का महत्वपूर्ण प्रभाव दिखाई देगा। ग्रहण के समय विस्कुंभ योग बनेगा और जब ग्रहण लगेगा तो अमावस्या तिथि होगी, जो कि सुबह नौ बजकर चवालीस मिनट पर समाप्त हो जाएगी और फिर प्रतिपदा तिथि शुरू हो जाएगी। यानी ग्रहण की जो समाप्ति होगी वो प्रतिपदा तिथि में होगी। यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इसलिए सूर्य ग्रहण का सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। वैसे सूर्य ग्रहण का सूतक काल ग्रहण से 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है और सूर्य ग्रहण की समाप्ति तक रहता है। सूर्य ग्रहण भले ही भारत में दिखाई नहीं देगा, लेकिन कुंडली पर सूर्य ग्रहण का असर अवश्य पड़ेगा। यह सूर्य ग्रहण कंबोडिया, चीन, America, Malaysia, Japan, Singapore, Australia, Indonesia, Hind महासागर आदि जगहों पर दिखाई देगा। सूर्य ग्रहण के समय अन्य ग्रहों की स्थिति को भी महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि ग्रहों की स्थिति यह बताती है कि सूर्य ग्रहण के समय ग्रहों की स्थिति क्या है, उसी का प्रभाव जातक पर दिखाई देता है। तो सूर्य ग्रहण के समय जो चार ग्रह मेष राशि में विराजमान होंगे, वो चारों ग्रह आपके पंचम भाव में विराजमान होंगे। यानी बुद्धि, विद्या, प्रेम संबंध और संतान के भाव में विराजमान होंगे और इन चारों ग्रहों की दृष्टि आपके लाभ भाव पर पड़ेगी। यानी धनु राशि के लोगों के लिए दिन जो है मिला जुला रहेगा। लव लाइफ में विश्वास कायम रहेगा। परिवार का सहयोग भी आपको मिलेगा। परिवार के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। किसी अहम फैसले को लेकर बातचीत करते हुए नजर आएँगे। जहाँ कुछ लोग नाखुश भी दिखेंगे। बिजनेस में सफलता के योग भी बनेंगे। नए कॉन्टैक्ट मिलने की संभावना होगी। आर्थिक स्थिति अच्छी होगी। आप अपने परिवार के लिए कुछ खरीदारी कर सकते हैं। वाहन क्रय करने के संकेत होंगे। मकान, प्लॉट, दुकान को खरीदने की जो योजना बना रहे थे उसमें कामयाबी मिलेगी और मित्रों का आपको सहयोग भी मिलेगा। मित्रों की मदद से किसी अन्य स्रोत से धन प्राप्ति के योग बनेंगे। वैवाहिक जीवन को बेहतर करेंगे। जीवन साथी के साथ कहीं बाहर जाने की प्लानिंग कर सकते हैं। मतभेद के चलते व्यक्तिगत संबंधों में दरार पड़ सकती है, तो ऐसे में अपनी वाणी पर संयम रखना होगा। ऑफिस में कार्य में मन नहीं लगेगा, जिससे आपको अपने सीनियरों के द्वारा डांट खानी पड़ सकती है। आप अपनी मधुर वाणी के कारण सभी लोगों से अपना कार्य कराने में सफल होंगे। आपको समाज सेवा का भी मौका मिलेगा। परिवार वालों के साथ किसी पार्टी में सम्मिलित होंगे, जहाँ किसी खास व्यक्ति से मुलाकात होगी जो आपकी काफी सहायता करेगा। जो आपके कानूनी कार्य चल रहे थे वह समाप्त होंगे। धन आगमन के संकेत मिलेंगे और इस राशि के बच्चे पढ़ाई में मन लगाते हुए नजर आएँगे। यहाँ सप्तम भाव में मंगलदेव विराजमान होंगे और सप्तम भाव से आपके लग्न भाव पर दृष्टि डालेंगे, तो ऐसे में आपका स्वभाव कुछ चिड़चिड़ापन हो सकता है, आप आक्रामक हो सकते हैं, गुस्से की अधिकता हो सकती है, तो ऐसे में अपनी वाणी और गुस्से पर काबू रखना होगा। समाज में एक अच्छी छवि बनेगी, अच्छी पहचान बनेगी, लोकप्रिय होंगे आप। साथ ही सरकार से मान सम्मान की प्राप्ति होगी। साझेदारी में जो लोग कारोबार कर रहे हैं उन्हें अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी। साथ ही विदेशी स्रोतों से भी लाभ मिलने के योग बनेंगे और जीवन साथी के माध्यम से अच्छा लाभ कमाने में भी आप सफल होंगे। जीवन साथी का भी सपोर्ट आपको मिलेगा। आपके चतुर्थ भाव में देवगुरु बृहस्पति विराजमान होंगे, जो कि ज्ञान और धन के कारक हैं, और चतुर्थ भाव में विराजमान होकर आपके दसम भाव यानी कैरियर और व्यवसाय के भाव पर दृष्टि डालेंगे। और गुरु जिस भाव पर दृष्टि डालते हैं उस भाव में अमृत के समान फल की प्राप्ति होती है। ये एक वृद्धि कारक ग्रह भी हैं, जो कि वृद्धि करते हैं। तो ऐसे में गुरु की दृष्टि आपके लिए काफ़ी अच्छी साबित होगी, क्योंकि यहाँ आपकी कैरियर में आप नई ऊंचाइयाँ छुएँगे, व्यापार व्यवसाय में अच्छी बढ़त देखने को मिलेगी, नई कॉन्टैक्ट आपको मिलेंगे, जिनसे आप अच्छा धन कमाने में सफल होंगे। परिवार में सुख शांति का माहौल होगा, माता से प्रेम भाव बढ़ेगा, स्नेह बढ़ेगा। साथ ही वाहन सुख की प्राप्ति होगी, भूमि भवन आदि में निवेश किया गया पैसा आने वाले समय में अच्छा लाभ देने का कार्य करेगा। कर्मफलदाता शनिदेव आपके तृतीय भाव में विराजमान है। तो ऐसे में आपके पराक्रम में वृद्धि होगी, किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के योग बनेंगे। भाई बहनों का भी पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा। आध्यात्म की ओर आपका झुकाव होगा। साथ ही शनि की दृष्टि आपके भाग्य भाव पर होगी। तो ऐसे में पिता का, गुरु का सपोर्ट भी आपको मिलेगा। कुछ धार्मिक यात्राओं पर भी जा सकते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। भाग्य का पूरा पूरा साथ आपको मिलेगा। यानी इस दौरान आपके सितारे बुलंद होंगे और केतु आपके लाभ भाव में विराजमान होगा तो ऐसे में अचानक धन प्राप्ति के योग भी बनेंगे। क्योंकि ये समय काफ़ी अच्छा साबित होगा। ग्रहों की जो स्थिति है, वो आपको मजबूती प्रदान करेगी। कुछ कार्यों में आपको अपने गुस्से पर, अपनी वाणी पर संयम रखना होगा। अन्यथा आपका गुस्सा और आपकी वाणी पारिवारिक संबंधों में दरार डाल सकती है, जिसका असर आपके मन को अशांत कर सकता है। तो ऐसे में थोड़ा सावधान भी रहना होगा। बात करें ग्रहण के समय सावधानी की तो ग्रहण के दौरान नकारात्मक ऊर्जा बढ़ जाती है, इसलिए किसी नए कार्य की शुरुआत ना करें और ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाएँ बाहर ना निकलें, चाकू, छुरी, तेज धार वाली चीज़ों का इस्तेमाल ना करें। साथ ही सूर्य ग्रहण के पश्चात स्नान आदि करने के बाद अपनी सामर्थ्य के अनुसार गरीब लोगों को, ब्राह्मणों को दान करें, भोजन कराएँ, साथ ही आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। इससे नकारात्मक ऊर्जा दूर होगी और सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव होगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर।